वेलकम टू एक्जाम भी वेचना तो दोस्तों आज UPS 10 प्रोफेसर का एक्जाम हुआ था उसे का जो प्रशन पत्थर है उसका हम सेकिंड पार्ट डिस्कस करेंगे जो पहला पार था वो जन्ने अनौलोजी का था तो सेकिंड पार था हिंदी साहित्ते का तो चलिए डिस्कस क पता दूं यह आपके आगामी प्रिक्षा के लिए महत्पुन होने वाला है अगर हम बात करें LT Commission या हिंदी जो हिंदी की कोई भी प्रिक्षा उसके लिए महत्पुन होने वाला है एंटी नेट हिंदी के लिए महत्पुन होने वाला है तो इसलिए आप इस वीडियो को शु इनका मूल नाम था विकल्ब D, सेयद गुलाम नवी D सही विकल्ब हो जाएगा यहाँ पर अगला कोशन है भारतिंदु की अक्येली परतिवा ने ही हिंदी नाटक साहित्य हिंदी नाटेशा सर्था हिंदी रंगमच की स्थापना की तो यह गतन किसका है तो यहाँ पर जो कतन हो जाएगा तो यह था भारतिंदु जी के लिए अचारे रामचंदर शुकल का कतन ठीक है ना अगला कोशन है सुमित्रा नंदन पंत ने अपने किस काब्बे संग्रह को बाल कल्पना का दुद्मुहा प्रियास कहा था तो यह कहा गया था बीना के लिए 33 का सही विकल्प C हो जाएगा अगला कोशन है 34 पूचा गया है दूसरा सब्तक का प्रकाशन कब किया गया था तो यह किया गया था 1951 इस विए में यहाँ पर 34 का सही विकल्प A हो जाएगा और किसके द्वारा किया गया था अग्गेजी के द्वारा ठीक है न अगला कोशने 35 किले में औरत किस कवी की कवीता है तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि यह क्या है कवीता बीदा की रचना है क्या है यह किले में औरत और किसकी रचना है तो ये हो जाएगी आपके रगुबीर सहाय की रचना 35 का सही बिकल्ब यहाँ पर C हो जाएगा अगला कुछने 36 डॉक्टर गुपाल राय के द्वारा किस कृती को हिंदी का पहला उपनियास माना गिया है नहां पर जो सही बिकल्ब हो जाएगा तो वो हो जाएगा बिकल्ब C देवरानी जिठानी की कहानी जो उपनियास है इसे डॉक्टर गुपाल राय के द्वारा हिंदी का पहला उपनियास माना गिया है 36 का सही बिकल्ब C हो जाएगा अगला कुछन है फांस उपनियास का मूल कत्य क्या है तो सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि जो फांस है या उपनियास है और किसका है? संजीब जी का है याद रखेगा संजीब जी का उपनियास है और इसका मूल कत्य या विशे क्या है तो यह होगा किसान आतामथ्या के बारे में इसमें जिक्र किया गिया है ठीक है na अगला question होगा 38 इसमें पूछा गया है सच्चेतन कहानी की अबदाना किस कहानीकार गी है तो यहां पर सही बिकल्ब हो जाएगा बिकल्ब D मही प सी है 38 का सही भी कल्ब D हो जाएगा अगला कुशन है निमिलिकित नाटक एवं नाटक कारूं का चैन कीजिए या सुमेलित कीजिए तो चलिए मिलान करते हैं तो यहाँ पर जो अवंग गाथा नाटक होगा यह हो जाएगा आपका नरेंदर मोहन का उसके पर शाथ है ताले में बंद प्रजातंतर यह हो जाएगा विभू कुमार का फिर है बाईरस यह हो जाएगा राजिश जैन का और अंत में है इत्ता की अवाज तो यह होगा असगर बजहात का फिर से बता दूँ अभंग गाथा हो जाएगा नरेंदर मोहन का ताले में बंद प्रजातंतर यह बिभू कुमार का होगा फिर है बाईरस तो यह हो जाएगा आपका राजिश जैन का और सबसे अंत में है इत्ते की अवाज तो यह हो जाएगा असकर बजहात का और यह क्या है यह नाटक और नाटक कार है अगला कोशन है चालिस पुछा गया है भारत दुर्दशा को निमिलिखित में से क्या माना गया है तो यह माना गया है बिकल्प भी नाटे रासक ठीक है ना चालिस का सही भी हो जाएगा और एक इसकी रचना है? नाटे भारत दुर रशा तो यह हो जाएगी भारत इंदु हरिश्चिंदर की रचना अगला कोशन है स्वभाग्य और दुर्भाग्य मुनुष्य की दुरूबलता के नाम है ये कतन किसका है? तो जो ये कथन है ये हो जाएगा 41 का A दुरुपस्वामीनी का अगला कोशन है यहाँ पर लंका की एक रात निवंदकार कौन है जो रचना है लंका की एक रात ये निवंद है और इसके निवंदकार का नाम हमें बताना है तो यहाँ पर सही भीकल्प हो जाएगा कुवेर नाथ राए 42 का सही भीकल्प भी हो जाएगा अगला कोशने मिला तेज से तेज किस विदा की रचना है तो सबसे पहले तो आपको यह याद रखना चाहिए कि यह किस की रचना है तो यह हो जाईए सुवद्रक मारी की रचना और किस विदा की रचना है ये तो यह हो जाईए आपकी जीवनी विदा की रचना ठीक है, न? अगला कुछन च्वालिस अपनी जमीन अपना आसमा की लेखी का कौन है? तो यह हो जाएंगे यहाँ पर रजनी तिलक 44 का सही बिकल्ब C हो जाएगा अगला कोशन है कच्छवा धर्म निवंद के लेख कौन है सबसे पहले तो यादर किएगा ये निवंद है कच्छवा धर्म और किसका है बिकल्ब भी चंदर्धर्शर्मा गुलेडिका अगला कोशन है आप खुदरी किस साहित्तिकार की यात्म कथा है तो ये हो जाएगी C रमणिका गुपता की अगला कोशन है यहाँ पर भर्तमुनी के रसुत्तर में प्रयुक्त निश्वत्ति का अर्थ उत्पत्ति किस अचारे ने माना है तो ये माना था बिकल्प भी भट लूलर्ट के द्वारा अगला कोशन है किस अचारे ने द्रिश्ट प्रीती और अद्रिश्ट कीरती को कब्बे प्रयोजन माना है तो ये माना ये है बामन के द्वारा यहाँ पर जो सही बिकल्प हो जाएगा C ठीक है अगला कोशिन देख लेते हैं ये है रिती के अधारभूत तत्व के रूप में बामन का क्यासा दृष्षी कौन था तो ये था विशुद रसवादी ठीक है ना डी सही बिकल्प हो जाएगा उन्चास का अगला कोशिन है चलती चाकी देख के दिया कवीरा रोय दो पार्टन के बीच सावुद बचाना कोई काविय पंक्तियों में कौन सी शवशक्ती है तो ये हो जाएगी बिकल्प सी बेंजना शवशक्ती अगला कोशिन है 51 लुण्जाइनस ने उदाथता का बिवेचन किस गंत में किया है तो ये किया गया है ओन दी सब लाइन में 51 का सही बिकल्प सी हो जाएगा अगला कोशने बावन किस पाश्चाती विचारक ने कला और सहजानु भूती को अभीन माना है तो ये माना गया था बैने दीतो क्रोचे के द्वारा बावन का सही भी कल्प यहां पर यह हो जाएगा अगला कोशने त्रेपन नई स्मिक्षा की किंदर में कौन है तो जो नई स्मिक्षा की किंदर में होगा तो वो हो जाएगी क्रिती त्रेपन का सही भी कल्प भी हो जाएगा यहां पर अगला कोशने बस्तू घटना ब्यापार गुन विशेशता विचार आदी साकार निराकार परदार्थों और मानस क्रियाओं को कभी किस के द्वारा परतियक्ष और इंदरी गराहे बनाता है किस के द्वारा बनाता है इंदरी गराहे तो यह बनाता है मिथक के द्वारा मिथक के द्वारा नहीं बिम्ब के द्वारा यहां पर जो चोवन है सही भी कल्प हो जाएगा इसका डी बिंबी के द्वारा ये सब इंदरी ग्राहे बनता है जब हम किसी की कल्पना करते हैं मानले जी ये बोलते हैं कि वहाँ पर ऐसी आकरिती है ये कुछ है तो ये बिंब के मादें से बनता है ठीक है अगला कोशने पच्पन इसमें पूछा गया है परतीक बाद की सरप्रतम खुषना किस विचारक ने की थी तो ये की गई थी बिकल्प सी जीन मोरे के द्वारा पच्पन का सही बिकल्प सी हो जाएगा अगला कोशन है चायवाद पुस्तक के लेखक कौन है तो जो चायवाद पुस्तक ही इसके लेखक हो जाएंगे नाम बरसी है अगला कोशन है जाती का बिनाश पुस्तक के लेखक का नाम बताईए तो जो जाती का बिनाश पुस्तक है इसके लेखक हो जाएंगे बिकल्बडी डॉक्टर भीमराब अमबेड कर ठीक है न? अगला कोशन है 58 धर्मकथा, पूरा बृत या पूरा कथा के लिए अलोचन की शब्दावली में किस शब्द का प्रियोग किया जाता है तो ये किया जाता है मीथक का 58 का सही बिकल्प यहाँ पर D हो जाएगा अगला कोशन है 59 इसमें पूछा गया है सरबुदे और टर्ष्टिशिप के सिधान्त किस दर्शन के अधार माने जाते हैं तो ये माने जाते हैं एकात्म मानताबाद की 59 का सही बिकल्प यहाँ पर B हो जाएगा अगला कोशन है 60 इसमें पूछा गया है ओम प्रकाश बालमिकी की आत्मकता का क्या नाम है तो ये हो जाएगा बिकल्प यह जूठन अगर आपने अभी तक जूठन आत्मकता को नहीं पड़ा है तो अविश्य पड़ेगा बहुत ही हिला देने वाली आत्मकता है ये जूठन दलीतों के उपर आधारित है इसी परकार इनकी एक तुलसी रामजी की बहुत ही चर्चित आत्मकता है मुर्दिया ठीक है मुर्दिया उसको भी विश्य पड़ेगा बहुत अची आत्मकता है ये दोनो आगे हैं उन्होंने सामान्य हरिदे तत्व की स्रिष्टी ब्यापनी भावना द्वारा मनुश्य और पशु पक्षिस्व को एक जीवन सुत्तर में बद्द देखा है तो ये गतन किसके लिए कहा गया है तो ये कहा गया है रामचंदर शुकल द्वारा जैसी के प्रति 61 का सही विकल्प यहां पर सी हो जाएगा अगला जो कोश्चिन है 62 इसमें पूछा गया है विद्यापति की कवीता का स्थापतिय श्रिंगारिक है उसे अध्यात्मिक कहना खजुराहों के मंदिर में अध्यात्मिक कहना है क्या है विद्यापती की कवीता का स्थापत ये श्रिंगारिक है उसे अध्यात्मिक कहना खजुराहों के मंदिर को अध्यात्मिक कहना होगा तो ये पंक्तियां किस लेखक की हैं या किस विद्वान की हैं तो यह जाएगी डॉक्टर बच्चन सी हैं की 62 का सही बिकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा अगला कोशन है 63 इसमें पूछा गिया है इनमें कोई संदेह नहीं की कवीर को राम नाम रामानंद से प्राप्त हुआ पर आगे चलकर कवीर के राम रामानंद के राम से बिन हो गए ये कतन किस का था तो ये कतन था आचारे रामचंदर शुकल का 63 का सही बिकल्प यहाँ पर भी हो जाएगा अगला कोशिन है धान को गाम प्यारते जानो ग्यान विशेरस बोरे सूरसो बहुत कहे ना रहे रस गुलर को फूल गुलर को फल फोरे तो यहाँ पर इस पंक्ती में जो अंतिम पंक्ती है गुलर को फल फोरे इसका क्या अर्थ होगा तो जो ये पंक्ती अंतिम इसका अर्थ यहाँ पर निकलेगा बिकल्प D ढकी छिपी बात खोलने से कही गई बात का अनन्द समाप्त हो जाता है 64 का से ही बिकल्प यहाँ पर D हो जाएगा अगला कोशने 65 इसमें पूछा गया है कामाईनी का नौवा सर्ग कौन सा है तो जो कामाईनी का नौवा सर्ग था तो ये था एरा ठीक है आपके लिए एक प्रशन छोड़ देता हूँ आपको बताना है कामाईनी का प्रथम और अंतिम सर्ग कौन सा है उनका नाम आपको बताना है ठीक है अगला कोशने 66 निराला की राम की शक्ति पूजा किस से प्रेरित होकर लिखी गई है तो 66 का सही बिकल्ब हो जाएगा कृतवास रामायन से 66 का सही बिकल्ब भी हो जाएगा अगला कोशने जिन्दगी निश्क्रिय बन गई तलगर अब तक क्या किया जीवन क्या जिया ये जो कभी की पंक्तिया किस कभी की पंक्ति होगी ये तो ये हो जाएगी आपके बिकल्ब एब मुक्ति बोत की पंक्तिया अगला कोशने यहां पर 68 68 इसमें पूछा गिया है प्रेमचन का कौन सा उपनियास पहले उर्दू में बजारे हुसन के नाम से लिखा गिया था 68 का सही बिकल्प हो जाएगा C. सेवासदन अगला कोशन है 69 उसने कहा था कहानी का प्रकाशन किस भर्ष हुआ था तो ये हुआ था सन 1915 में सही बिकल्प यहां पर 69 का भी हो जाएगा अगला कोशन है 70 अंधायू का कौन सा पातर है जो अविशप्त जीवन जीने के लिए बाद्य है तो ये हो जाएगा 70 का भी यूद्सू अगला कोशन है यहां पर 71 इसमें पूछा गया है मिर्दंगिया किस कहानी का पातर है तो ये हो जाएगा आपका रस्प्रिया का D सही बिकल्प हो जाएगा यहां पर अगला कोशन है 72 बैद्यजी किस उपनियास के पातर है तो ये थे बिकल्प सी अर्राग दरवारी उपनियास के पातर अगला कोशने 73 इसमें पूछा गिया है पिता गई, माता गई, गुरुदेव गई, कंदे से कंदा भिढ़ा कर प्रान देने वाला चिय सहचर सिहरन गिया चंदरगुप नाटक में ये कतन किसका था? तो ये कतन हो जाएगा बिकल्प एक चंदरगुपत का अगला कोशन है इस देश की प्रजा के हरीदे में कोई समरिती मंदिर बना जाने की शक्ती आप में है पर ये सब तब हो सकता है कि बैसी समरिती के कदर आपके हरीदे में भी हो इन पंक्तियों के लेखक कौन होंगे? तो ये होंगे बिकल्प भी बालमुकुन गुपत अगला कोशन है 75 इसमें पूछा गया है भाईयों अब तो नेद से जागो अपने देश की सब परकार से उनती करो जिसमें तुमारी बलाई हो बैसी ही किताब पड़ो ये कथन किस निवन से लिया गया है? तो ये लिया गया है बिकल्प C भारत बर्शुनती कैसे हो सकती है? 74 का सही बिकल्प C हो जाएगा और ये भारतिंदू जी की रचना है अगला कोशन है 76 श्रद्दा गरहन करने की भी एक बिदी होती है मुझसे अभी सहज रंग से श्रद्दा गरहन नहीं होती अटपटाज जाता हूँ अभी पार्ट टाइम श्रद्दे ही हूँ ये कथन किस निवन से लिया गया है? तो ये लिया गया है बिकल्प C बिकल्दा का दौर 76 का सही बिकल्प C हो जाएगा अगला कोशन है 77 मुनुष्य ही साहित्ते का लक्ष ये है ये गतन किस आलोचक की स्थापना से लिया गया है? तो ये लिया गया है अचारे हजारी प्रसाद दौर्वेदी की आलोचना से 77 का सही बिकल्प भी हो जाएगा अगला कोशन है 78 कुट्टे की आवाज रपट किस क्षी में संकलित है तो ये हो जाएगा 78 का C रिनजल धंजल अगला कोशन है ब्रेखत और एक उदास नगर शिर्शक अधियाए किस पूस्तक में है तो 79 का सही बिकल्प C हो जाएगा चीलों पर चांदनी अगला कोशन है बिश्नु परभाकर को अवारा मस्रिया लिखने में कुल कितना समय लगा था तो ये लगा था कुल 14 बर्श सही बिकल्प यहाँ पर D हो जाएगा 80 का अगला कोशन है किस विद्वान ने सरप्रत्म आर्य भाषाओं के अधियन की और भाषा बिख्यानिकों को अधियान आक्रिष्ट किया था तो ये किया था बिकल्प E बिलियम जोन्स के द्वरा 81 का सही बिकल्प यहाँ पर A हो जाएगा अगला कोशन है 82 किस भाषा को प्राक्रित और आदुनिक भारतिय आर्य भाषाओं के बीच की कड़ी कहा चाता है तो ये कहा चाता है अपरभण्ष को 82 का सही बिकल्प यहाँ पर B हो जाएगा अगला कोशन है 83 हिंदी की मुल उत्पत्ती किस अपरभण्ष से मानी जाती है तो ये मानी जाती है शौरसेनी अपरभण्ष से 83 का सही बिकल्प यहाँ पर B हो जाएगा अगला कोशन है 84 बगेली बोली को अबधी की दक्षनी साखा किसने कहा था तो ये कहा था हर देव भारी के द्वारा 84 का सही बिकल्प A हो जाएगा अगला कोशने ब्रजबुली किस भाषा का एक कृत्रिम रूप है तो ये हो जाएगा बंगला का कृत्रिम रूप 85 का सही विकल्प D हो जाएगा अगला कोशने उच्चारन स्थान के अधार पर 6 दोनी कैसी दोनी है तो ये हो जाएगी तालब भी 86 का सही बिकल्ब यहाँ पर C हो जाएगा अगला कोशन है 87 राजभाशा आयो की सिफारिशों पर विचार करने के लिए संस्ति समित्ति का गठन किस अनुचेत के अंतरगत रखा गिया है तो 87 के अंतरगत ही यहाँ पर सही बिकल्ब हो जाएगा 344 अगला कोशन है 88 नागरी लिपी का विकास किस लिपी से हुआ है तो यह हुआ है ब्रामी लिपी से 88 का सही बिकल्ब D हो जाएगा अगला कोशन है 89 प्राचीन नागरी का दक्षिनी भारत में क्या नाम है तो यह हो जाएगा बिकल्ब C नांदे नागरी 89 का सही बिकल्ब C हो जाएगा दोस्तों हाँ अगर आपको ये PDF चाहिए तो आप मारे टेलिग्राम गुरूप के साथ जुड़िए वहाँ पर मैं इस PDF को सेंड कर दूँगा हाँ बट से गुरूप में भी सेंड कर दूँगा दोनों से जुड़ सकते हैं आप लोग अगला कोशन है 90 उदन्त मार्तन पत्र में खड़ी वोली का उलेख किस नाम से किया गया था तो ये किया गया था मद्धिदेशी भाषा के साथ 90 का सही बिकल्ब C हो जाएगा अगला कोशन है 91 हिंदी प्रतिप के संपादक कौन थी तो ये थे बालक्रिशन भट दोस्तों वीडियो के अंत तक इस वीडियो को अबशी देखिएगा क्यूंकि वीडियो के अंत में मैं आपके लिए एक टेस्ट सीजीज को लाया हूँ जिसमें आपको एक कोर्स मिल जाएगा अगर आप चाहते तो उससे संपर करिएगा उसका लास्ट में आपको एक वीडियो चला के दिखा दूँगा मैं आप तो चलिए अगला कोशन देख लेते हैं 92 हिंदी के परचार प्रसार में योगदान के लिए 1947 में कौन सी संस्दा गठित की गई थी तो ये की गई थी बिहार राष्ट्र भाषा परिशद पठना 92 का सही बिकल्ब B हो जाएगा अगला कोशन है 93 महाबिर परसाद द्विवेदी से पुर्व सर्श्वती पत्रिका के संपादक कौन थे श्यामसुंदर दास 93 का सही बिकल्ब C हो जाएगा अगला कोशन है 94 A Sketch of Hindi Literature के लेकर कौन होंगे एडविन ग्रिव्ज 94 का सही बिकल्ब D हो जाएगा यहाँ अगला कोशन है दोला मारूरा दुहा में दोला के पिता क्या नाम था दोस्तों कितना सुन्दर प्रशने देखी यह बढ़ा ही गजव का प्रशन था यह थो तो यहाँ पर जो सही बिकल्ब हो जाना था तो वो था बिकल्ब B राजा अनल 95 का सही बिकल्ब B हो जाएगा अगला कोशन है 96 Gorkhanath का समय ग्यार्वी शति किसने माना है तो जो गुर्खनात का समय 11 शती माना था अधिकतर बच्चों ने ये अचारे रामचंदर शुकल कर दिया होगा पर इसका सही बिकल्ब था D पितामबर्दत बर्तवाल 96 का बिकल्ब D हो जाएगा अगला कोशन है 97 इसमें पुछा गिया है नात्पंत सिद्धों की परंपरा से ही चंट कर निकला है तो ये किसका कथन था? तो ये था अचारे रामचंदर शुकल का 97 का सही बिकल्ब D हो जाएगा अगला कोशन है 98 दक्षिन के आलवार संथ किस भाषा से सबन्दित माने जाते हैं? तो ये माने जाते हैं रामबक्ती शाखा से 98 का सही बिकल्ब C हो जाएगा अगला कोशन है 99 तुलसी दास की निमलकी कृतियों में कौन सी कृति कांडों में भी वाजित नहीं है? तो ये होना था बिकल्ब एक पारभती मंगल अगला कोशन है 100 और अंतीम प्रशन है श्री रामानुजय चारे किस भक्ती से सबन्दित थे? तो यहाँ पर जो सही बिकल्ब होना था 100 का तो बो होना था इन में से कोई नहीं ना वो दासी भाभ से सबन्दित थे, ना सक्की भाभ से और ना दामपती भाभ से ठीक है? तो 100 का सही बिकल्ब D हो जाएगा तो ठीक है दोस्तों? अगर आप लोगों ने भी ये एक्जाम दिया था UP assistant professor का तो आप बताईएगा आपके कितने प्रशन ठीक होए हैं ठीक है ना? तो ठीक है यहाँ पर अपनी वीडियो को समाप कर लेते हैं आप लोग वीडियो के अंतक बने रहें इसका बहुत धन्यावाद चाले की ने दें जान्यावपा दूतों? झाल झाल